दोस्तों नमस्कार। patwari परीक्षा के आदर्श उत्तर अपलोड हो चुके हैं। साथ ही साथ ऑनलाइन आपत्ति भी आप दर्ज करा सकते हैं। क्या पूरी प्रक्रिया है, कैसे आदर्श उत्तर आपको देखना है, कैसे आपको ऑनलाइन अभ्यावेदन दर्ज कराना है, अपना ऑब्जेक्शन आपको देना है, पूरी जानकारी इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। पूरा वीडियो आपको देखना है, पूरे वीडियो से आपको बहुत हद तक जानकारी इसमें हो जाएगी, कैसे आपको आपत्ति दर्ज कराना है, क्या करना है, पूरी प्रक्रिया मैं आपको इसमें बताने जा रहा हूँ। तो बने रहिए हमारे साथ, पूरा वीडियो देखिए, आपको जो है सारी की सारी जानकारी इस वीडियो में मिल जाएगी। तो आप जैसे ही व्यापम की वेबसाइट खोलेंगे, आपके सामने ये पेज ओपन होगा, जिसमें नवीनतम सूचनाएं आपके सामने हैं। इन नवीनतम सूचनाओं में आपको अगर आदर्श उत्तर अपने देखना है तो आप किस तरीके से देखेंगे वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। आदर्श उत्तर पर आप क्लिक करेंगे यहाँ पर और आपको ये आदर्श उत्तर दिख जाएंगे। फाइनल आंसर अभी अपलोड नहीं हुए हैं। फाइनल आंसर जो है तब अपलोड होंगे जब आपके जो आपत्ति हो जाएंगी दर्ज, उसके बाद कमेटी विचार करेगी प्रश्नों पर, और फिर जब फाइनल उत्तर हो जाएंगे डिसाइड, उसके बाद फाइनल उत्तर के हिसाब से रिजल्ट जारी किया जाएगा और फाइनल उत्तर यहाँ पर जारी किए जाएंगे। अभी अगर हम फाइनल आंसर पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं, अभी मैं क्लिक करूँगा अगर फाइनल आंसर पर तो क्लिक नहीं हो रहा है। अब मैं जैसे अगर क्लिक करता हूँ, मान के चलिए कि मेरा पेपर था, मान के चलिए कि 22 तारीख को अगर मेरा पेपर था तो मैं इस पर क्लिक करूँगा 22 शिफ्ट 1, इसे क्लिक करूँगा, ये डाउनलोड होने लगा। फिर ये देखिए डाउनलोड हो गया। अब इसको खोल लेते हैं। इसको खोलेंगे हम तो पूरी फाइल खुल जाएगी, उस दिन का पूरा पेपर आपको मिल जाएगा। 22 दिसंबर 2017 शिफ्ट 1 का पेपर है, MP professional examination board. Green में जो है वो आपके सही हैं और रेड कलर में गलत हैं। चलो हम देख लेते हैं ग्रुप ए जनरल नॉलेज की। ये देखिए आपके सामने ये आ जाते हैं कि निम्नलिखित लोकप्रिय खिलाड़ियों में से कौन सा मध्य प्रदेश से नहीं है। असलम शेर खान, नरेंद्र हिरवानी, संध्या अग्रवाल, कीर्ति आज़ाद। तो ऑप्शन नंबर 4 कीर्ति आज़ाद, ये सही है। भारतीय विज्ञान कांग्रेस का 103वां सत्र मैसूर में आयोजित किया गया था। भारत के तृतीय उपराष्ट्रपति कौन थे? तो वराहगिरी वेंकटगिरी, ये आ गया यहाँ पर थर्ड वाला। फोर्थ की अगर हम बात करें तो भारत में हर साल राष्ट्रीय पर्यटन दिवस 25 जनवरी को मनाया जाता है। इस प्रकार से ये आपको हर जो आपको दिख रहे हैं ग्रीन में वो सही है और बाकी रेड वाले गलत हैं। ऐसे आप देख सकते हैं जिस भी तारीख में आपका, जिस भी शिफ्ट में आपका पेपर हो, आप यहाँ से देख सकते हैं। ये हम देख रहे हैं जो ये है हमारा बाईस दिसंबर 2017 का शिफ्ट वन का। ऐसे ही अगर हमको देखना है, हमको देखना है मान के चलिए चौदह दिसंबर का शिफ्ट वन का या शिफ्ट टू का देख लेते हैं। चौदह दिसंबर का शिफ्ट टू का देखना है तो हम इस पर क्लिक कर देंगे तो ये अलाउ कर देंगे और यहाँ पर ये फिर से हम पेपर डाउनलोड कर लिए और हमारे पास ये पेपर आ चुका है। ये हमारे पास आ गए हैं क्वेश्चन, देख लीजिए पूरे हमारे पास क्वेश्चन आ गए हैं, है ना। तो इस प्रकार से हम सभी जो है देख सकते हैं क्वेश्चन पेपर्स को। चलिए अब हम आगे की बात करते हैं। यहाँ पर आपको एक और इम्पोर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि प्रत्येक प्रश्न में एक प्रश्न आईडी आपको दी हुई है, आप यहाँ देख सकते हैं। ये देखिए जैसे question number ten, question number ten में क्वेश्चन आईडी आपकी दिख रही है सामने आपको three three five four seven two six zero four zero, ये है क्वेश्चन आईडी। इसको ज़रूर आप नोट करके रखिए। जिस भी प्रश्न के संबंध में आपको आपत्ति दर्ज करानी है उस प्रश्न की प्रश्न आईडी यानी क्वेश्चन आईडी आपको नोट करना है। जैसे ये प्रश्न है, इस प्रश्न में अगर आपको आपत्ति है तो आप इसकी जो है क्वेश्चन आईडी नोट कर लीजिए। तो दोस्तों फाइनल आंसर जो अपडेट होंगे वो फाइनल आंसर आपके ये कमेटी जब विचार करेगी प्रश्नों पर आप आपत्ति भेजेंगे, इसके बाद आपके फाइनल आंसर अपडेट होकर यहाँ पर शो हो जाएंगे और आप इन पर क्लिक कर कर देख पाएंगे। तो चलिए अब हम आपको ये बता देते हैं कि आपको आपत्ति कैसे दर्ज करानी है। तो आइए हम चलते हैं आपत्ति वाले पेज पर। तो हम आ चुके हैं व्यापम के होम पेज पर। यहाँ पर आपको ऑनलाइन अभ्यावेदन पटवारी भर्ती परीक्षा 2017 पर क्लिक करना है। यहाँ पर हम क्लिक करेंगे तो ये देखिए हम नई नया यूआरएल यहाँ पर ओपन हो गए हैं। अब यहाँ पर आपको लॉगिन करना है। आपको अपना एप्लीकेशन नंबर डालना है जो तेरह अंकों का होगा, वो आपको डालना है, वो आपकी यूज़र आईडी है। फिर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ यानी कि आपकी जन्मतिथि D D oblique M M oblique Y Y Y format में डालना है। ऑब्लिक ज़रूर लगाना है आपको बीच में, नहीं तो वो पासवर्ड एक्सेप्ट नहीं करेगा। ठीक है, यहाँ यहाँ आप अपना एप्लीकेशन नंबर डाल दीजिए, यहाँ आप अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिए। ठीक है, तो इस प्रकार से आप जो है इसको लॉगिन कर पाएंगे। तो यहाँ पर जब आप क्लिक कर देंगे, लॉगिन कर देंगे, तो उसके बाद आपके सामने ये नोट आएगा, इस प्रकार से नोट आएगा और इसको आपको पढ़ना है अच्छे से। देखिए इसमें क्या क्या लिखा हुआ है। Please read the instructions carefully before raise your objections. अपनी आपत्तियों को कहने से पहले इन निर्देशों को ध्यानपूर्वक पढ़िए। पहले आपको दिया है कि अपने प्रश्न पत्र को देखने के लिए प्रश्न पत्र टैब पर जाइए। आपको अगर प्रश्न पत्र देखना है तो आपको प्रश्न पत्र टैब पर जाना होगा। अगला दिया हुआ है, अपनी आपत्तियों को बताने से पहले प्रश्नों और उत्तरों को ध्यान से पढ़ लें।
आपत्ति केवल अंग्रेजी भाषा में ही दर्ज की जानी चाहिए। अस्पष्ट आपत्ति का मूल्यांकन नहीं किया जाएगा, यानी कि जो भी आपको ऑब्जेक्शन दर्ज कराना है वो आप अंग्रेजी लैंग्वेज में यानी कि इंग्लिश में आप उसको दर्ज करा सकते हैं, ठीक है। और अस्पष्ट जो आपत्ति है उसका मूल्यांकन नहीं किया जाएगा, ये भी कहा गया है। केवल प्रश्नों और उनसे संबंधित विकल्पों के लिए ही आपत्तियों को प्रस्तुत किया जा सकता है, यानी कि जो प्रश्न दिए हैं और उनसे संबंधित विकल्प हैं उनके लिए ही आप आपत्तियों को यहाँ पर प्रस्तुत कर सकते हैं। एक बार सबमिट कर दी गई आपत्तियों को बाद में बदला नहीं जा सकता है। प्रश्न पत्र व्यू में विकल्प के आगे हरे रंग का सही निशान लगाकर सही उत्तर चिन्हित किया जाता है, ठीक है। प्रश्न पत्र व्यू में विकल्प के आगे हरे रंग का सही निशान लगाकर सही उत्तर चिन्हित किया जाता है। प्रश्न आईडी जिसे सभी प्रश्नों के लिए प्रयोग किया जाता है प्रश्न के दाएँ उल्लिखित होती है, आपको याद रखना है। आगे प्रश्न की स्थिति, चाहे आपने इसका उत्तर दिया हो या नहीं, भी प्रश्न के दाएँ उल्लिखित होती है। परीक्षा के दौरान आपके द्वारा चयनित विकल्प प्रश्न के दाएँ दिखाया जाता है। टिप्पणी कॉलम में अपनी आपत्ति के कारण को स्पष्टता से लिखें। बिना किसी टिप्पणी या संदर्भ वाली आपत्तियों पर ध्यान नहीं दिया जाएगा और उन्हें अस्वीकार कर दिया जाएगा। आपत्ति सबमिट करने से पहले उम्मीदवार को समर्थन दस्तावेज अपलोड करना आवश्यक है, यानी कि जो आप आपत्ति दर्ज करा रहे हैं तो उसका प्रूफ भी तो आपको देना पड़ेगा, चाहे आप किसी बुक से उसका प्रूफ दें, उसकी स्कैंड कॉपी आप लगाएँ, कुछ भी लगाएँ, लेकिन उसको आपका उसका प्रूफ भी आपको देना पड़ेगा कि भाई ये जैसे आपने दिया कि आ, कोई भी फैक्ट आप देते हैं तो उस फैक्ट का आपको वहाँ से स्पष्ट डेटा आपको देना पड़ेगा, चाहे आप इमेज फॉर्मेट में दें, चाहे पीडीएफ फॉर्मेट में, जो भी आप देना चाहें। यहाँ देखिए क्या लिखा है कि इसका जो अधिकतम साइज होना चाहिए वो पीडीएफ, जेपीजी, जेपीईजी प्रारूप में होना चाहिए, 500 केबी तक का चलेगा। Maximum three supporting documents can be uploaded for a question. एक प्रश्न के लिए अधिकतम तीन समर्थन दस्तावेज अपलोड किए जा सकते हैं। तो ये महत्वपूर्ण निर्देश हैं जो मैंने आपको पढ़ के सुनाए। तो दोस्तों इसके बाद आप क्लिक करेंगे, क्लिक टू रेज ऑब्जेक्शन पर आप क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का ये पूरा खुल जाएगा। उसके बाद आपको क्लिक करना है प्रोसीड पर। प्रोसीड पर आप क्लिक करेंगे तो आपका जो है आगे का डॉक्यूमेंट ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से जो है आप ऑब्जेक्शन डिटेल्स में अपना सेक्शन नेम, यहाँ से आप सेक्शन नेम आपको जनरल नॉलेज में है कि जनरल अवेयरनेस में आपको है, जिस भी सेक्शन में आपको दिक्कत है, जनरल हिंदी में, रूरल इकोनॉमी में, जहाँ भी आपको करना है उस पर आप क्लिक करके कर सकते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर आप सेलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ से आपको क्वेश्चन नंबर सेलेक्ट करना है, कौन से क्वेश्चन नंबर के बारे में आपकी आपत्ति है तो वो भी आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं।
इसके बाद बा, बात करें तो क्वेश्चन आईडी, क्वेश्चन आईडी आपको यहाँ पर लिखना है। मैंने आपको बताई थी क्वेश्चन आईडी क्या है, तो वही क्वेश्चन आईडी आपको यहाँ पर डालना है। Write a question, write question text as on model Q P P D F. Question आपको लिखना है टेक्स्ट में, जो कि पीडीएफ फॉर्मेट में आ, आपको दिया गया है, उसमें से आपको क्वेश्चन यहाँ पर लिखना है। करेक्ट आंसर आपको लिखना है जो उसमें है, मॉडल बुक में है, मॉडल जो आपको दी हुई है उसमें जो करेक्ट आंसर है वो आपको लिखना है। करेक्ट आंसर आपके अनुसार जो है वो फिर आपको यहाँ पर लिखना है। पहले आपको देखिए क्या करना है, पहले आपको क्वेश्चन लिखना है, फिर उसका करेक्ट आंसर है वो लिखना है, फिर आपको यहाँ पर अपनी तरफ से जो सही लग रहा है वो लिखना है, ठीक है। फिर error as noticed by the candidate, जो आपको गलती लग रही है वो आपको यहाँ पर लिखना है, सिलेक्ट करना है जो भी आपको गलती है यहाँ पर महसूस हो रही है वो आपको लिखना है कि प्रश्न निर्धारित पाठ्यक्रम से बाहर का है, प्रश्न क्या है, सब कुछ आपको इसमें सिलेक्ट करना है आपको जो भी इसमें है। फिर आपको यहाँ पर इसके correction as suggested by the candidate, जो आपको करेक्शन करना है वो आपको यहाँ लिखना है। फिर enter reference for correction suggest, आपको यहाँ पर रेफरेंस भी डालना है, उसका text edition, volume, chapter, page, जो कुछ भी आप उसका डालना चाहते हैं वो आपको यहाँ पर फिर आपको अपलोड करने का ऑप्शन चुनना है कि आप do you want to upload supporting document to justify your objection, तो आपको कुछ डॉक्यूमेंट जरूर अपलोड करना चाहिए, उसके बाद आपको सबमिट कर देना है। तो ये पूरा का पूरा प्रक्रिया मैं आपको बता रहा हूँ किस तरीके से आपको करना है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको बताया है पूरी प्रक्रिया के बारे में कि किस तरीके से जो है आपको आपत्ति दर्ज करानी है, आगे की सारी प्रक्रिया आपको करना है। कुछ आ, क्योंकि सिक्योरिटी इशूज़ होते हैं इसलिए मैंने आपको बहुत सारी चीज़ें इसमें ओपन करके नहीं दिखा पाया हूँ, जैसे रोल नंबर वगैरह और भी जो चीज़ें हैं, एग्ज़ाम डेट वगैरह, वो बहुत सारी चीज़ें मैंने आपको ओपन करके नहीं बताई हुई हैं। वहाँ पर आ, मैंने आपको पूरी प्रक्रिया ज़रूर बता दी है और उस प्रक्रिया को आपको फॉलो करना है। आप आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। अगर आपसे नहीं होता है तो आप कियोस्क पर जाकर वहाँ से भी अपने ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं। अगर आपको वास्तव में लगता है कि कोई प्रश्न गलत है तो बिल्कुल मत डरिए ऑब्जेक्शन करने से, बिल्कुल ऑब्जेक्शन कीजिए। और ऑब्जेक्शन करना ज़रूरी भी है क्योंकि अगर व्यापम ने ऐसे प्रश्न पूछे हैं जो बिल्कुल भी आपके दिमाग में समझ में नहीं आ रहे हैं और बहुत सारे कैंडिडेट्स को परेशानी हुई है तो उस पर आपको आपत्ति ज़रूर दर्ज कराना चाहिए। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। प्लीज़ अपने दोस्तों के बीच में वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए, कम से कम दस लोगों को शेयर कीजिए। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।